तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला Realme Android 14 5.0 version को अपडेट कैसे करना है। गाइस मैं बता दूं कि Realme का जो है कि जितने भी यूजर है Realme का, उसके पास जो है कि अपडेट वर्जन आ चुका है, जो कि Android 14 5.0 version जो कि अपडेट आ चुका है। अगर आपका नहीं आया तो हमें कमेंट करके बता सकते हैं कि आया है या नहीं आया है, क्योंकि बहुत सारे बंदे का जो कि अपडेट आ चुका है, हमारा भी जो अपडेट आ चुका है। तो मैं अभी अपडेट करने वाला हूँ, बिल्कुल आपको पूरा लाइव प्रोसेस बताऊँगा कैसे अपडेट करना है गाइस। तो मैं आपको बता दूं कि अगर आपका नहीं आया तो कुछ ही दिनों में आ जाएगा। तो अपडेट कैसे करना है वो चीज़ आप सीख जाओ, ताकि जो कि आपका जो भी अपडेट वर्जन है उसको तुरंत में जो है कि आप अपडेट कर सकते हो गाइस। और गाइस मैं आपको बता दूं कि आपके पास कोई सा भी एंड्रॉयड फ़ोन हो, चाहे ओप्पो हो, वीवो हो, रियलमी हो, एम आई हो या जो भी हो, मोटो हो, तो कोई सा भी एंड्रॉयड फ़ोन हो गाइस, तो सभी एंड्रॉयड फ़ोन में अपडेट करने का तरीका सेम होता है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बता दूँ कैसे अपडेट करना है किसी भी एंड्रॉयड फ़ोन को। अगर आप एंड्रॉयड फ़ोन को अपडेट करना समझ जाते हैं तो आपको जो कि दिक्कत नहीं हो, किसी भी फ़ोन को आप जो कि बिल्कुल आसानी से जो कि अपडेट कर सकते हैं। सो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं।
दोस्तों किसी भी फ़ोन को अपडेट करने के लिए करना क्या पड़ेगा, आपको आना पड़ेगा इसके मोबाइल की सेटिंग में। तो चलिए दोस्तों मैं आ जाऊँगा यहाँ पे मोबाइल की सेटिंग में, और यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा जो कि रियलमी का फ़ोन है, और यहाँ पे आप देख सकते हैं software update यहाँ पे आ चुके हैं सबसे ऊपर में ही। अगर यहाँ पे नहीं आता है तो आपको करना क्या होगा, नीचे स्क्रॉल करके आते आना है, सबसे नीचे स्क्रॉल करके आना है गाइस। और यहाँ पे आपको दिखना है अबाउट डिवाइस लिखा हुआ, कहाँ पे लिखा हुआ है अबाउट डिवाइस, जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ है, या तो आप यहाँ पे आ जाएंगे, नहीं तो आपको जो कि सबसे ऊपर में ही जो कि आपका फ़ोन का अपडेट वर्जन आ जाएगा। सिंपल से यहाँ पे गाइस आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करो, क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे इस तरह से ऑप्शन आ जाएगा realme ui देखिए 5.0 Android 14 version है, जो कि सात सौ संतानवे एम बी का है। ऑफिशियल वर्जन आपको यहाँ पे दिखाई देगा, सिक्योरिटीज है, सिस्टम है, एंड टू व्यू मोर और ज्वाइन डिस्कशन विजिट, यहाँ पे आप क्लिक करके जो कि आप सब चीज़ देख सकते हैं, क्या क्या अपडेट हो रहा है, क्या चीज़ हो रहा है, सब कुछ आपको दिख जाएगा। तो आपके पास कोई सा भी एंड्रॉयड फ़ोन हो तो सभी में जो कि इसी तरह से अपडेट करना गाइस। और अपडेट करने से पहले आपको जो कि यहाँ पे सबसे पहले होगा डाउनलोड एंड इंस्टॉल लिखेगा, या तो सिंपल डाउनलोड लिखेगा। जैसे कि आप देख सकते हैं रियलमी का फ़ोन है, इसमें जो कि डाउनलोड एंड इंस्टॉल लिख रहा है। तो चलिए हम इसको डाउनलोड करते हैं, उसके बाद अपडेट करके आपको बताते हैं अपडेट करने के बाद क्या इसका जो है कि रिएक्शन आता है, कैसा जो है कि फ़ोन जो है कि ऑन ऑन होने के बाद दिखता है। तो सिंपल से हम यहाँ पे डाउनलोड पे क्लिक करते हैं, उसके बाद यहाँ पे कंटिन्यू डाउनलोड पे क्लिक करना है, क्योंकि ज़्यादा एमबी का इसलिए लिख रहा है कि वाईफाई से अगर कनेक्ट करना चाहते हो तो आप वाईफाई से कनेक्ट कर सकते हो। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो कि यहाँ पे डाउनलोडिंग होना शुरू हो, हो गया है। तो आपको यहाँ पे डाउनलोडिंग होते होने रहने देना है, और जो कि हंड्रेड परसेंट यहाँ पे डाउनलोड हो जाएगा। उसके बाद आपको जो कि यहाँ पे दिखेगा इंस्टॉल करने के लिए। तो चलिए हम इसको जो कि पूरा डाउनलोड कर लेते हैं, उसके बाद आगे बताते हैं आपको डाउनलोड होने के बाद कैसे जो कि इसको जो कि अपडेट करना है।
तो जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं हंड्रेड परसेंट डाउनलोडिंग हो गया। डाउनलोडिंग होने के बाद एक्सट्रैक्टिंग फाइल लिखेगा तो ये जो ये भी होगा हंड्रेड परसेंट। इसके बाद जो कि इंस्टॉलिंग जो कि यहाँ पे जो कि अपडेटिंग शुरू हो जाएगा। तो हम आपको यहाँ पे सारा कुछ बिल्कुल लाइव में दिखाते हैं कैसे जो कि आपको अपडेट करना है। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जो कि एक्सट्रैक्टिंग फाइल 100% हो चुका है, उसके बाद जो कि वेरिफिकेशन शुरू हो गया है। तो देखिए यहाँ पे जो कि वेरिफिकेशन हो रहा है और यहाँ पे मैं आपको दिखा, तो देखिए यहाँ पे लिखा हुआ भी है update updating the system will not delete और मॉडिफाई योर डाटा। मैं आपको स्टार्टिंग में ही बताया हूँ कि अपडेट करने से कोई भी दिक्कत आपको नहीं होने वाला है, आपका कोई भी डाटा यहाँ से डिलीट नहीं होने वाला है। For security it is recommended to backup backup your data before starting the update. मतलब कहने का मतलब ये है कि कोई भी डाटा आपका डिलीट नहीं होगा, लेकिन आप अपने सिक्योरिटी के, के लिए अगर आपको ज़्यादा डाउट है, दिक्कत है, तो आप जो है कि अपना डाटा जो भी आपका पर्सनल डाटा उसको जो कि आप अलग से कॉपी करके रख सकते हैं, लेकिन इससे कोई दिक्कत नहीं होने वाला। सो यहाँ पे चलिए हम यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ वेरीफाइंग हो, हो रहा है और वेरीफाइंग होते होते देखिए ये, ये भी हंड्रेड परसेंट वेरीफाई हो जाएगा। उसके बाद जो कि देखिए यहाँ पे लिख रहा है हंड्रेड परसेंट वेरीफाई, यहाँ पे वेरीफाई हो चुका है। अब आता है इंस्टॉलिंग, इंस्टॉल यानी कि अपडेट। इसको इंस्टॉल पर क्लिक करोगे गाइस, इसके बाद जो कि आपका फ़ोन जो है स्विच ऑफ हो जाएगा, ऑफ हो जाएगा। उसके बाद अपडेटिंग लेना शुरू हो जाएगा और धीरे धीरे से ऑन होगा, सब कुछ एक एक करके अपडेट होगा। तो चलिए हम आपको पूरा बताते हैं अब कैसे इसको जो है कि अपडेट करना है। तो यहाँ से जो है कि मेन प्रोसेस शुरू होता है गाइस। और यहाँ पे जैसे कि यहाँ पे आपको इंस्टॉल पर क्लिक करना है। जैसे गाइस आप यहाँ पे इंस्टॉल पे क्लिक करोगे, जैसा कि आप देख सकते हो मैं यहाँ पे इंस्टॉल पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे देखिए फ़ोन जो कि हमारा स्विच ऑफ हो गया। ऑफ होने के बाद गाइस आपको घबराना नहीं है, कुछ करना नहीं है, बटन वगैरह कुछ भी प्रेस नहीं करना, जो भी बटन है वैसा ही छोड़ देना, आपको प्रेस करना ही नहीं, कुछ भी क्लिक नहीं करना। अगर ज़्यादा क्लिक करोगे तो हो सकता है कि आपका फ़ोन क्रैश हो जाए और फ़ोन आपका डेड भी हो जाएगा। तो आपको छोड़ देना है, ऑटोमेटिक ये जो है कि ऑन हो जाएगा। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं हमारा जो कि फ़ोन यहाँ पे ऑन हो चुका है और यहाँ पे अभी जो कि पावर बाय एंड्रॉयड लिख रहा है और यहाँ पर अभी जो कि धीरे धीरे से अपडेटिंग होना शुरू हो जाएगा और सब कुछ अपडेट हो जाएगा। अपडेट होने के बाद ऑटोमेटिक जो कि ऑन हो जाएगा। तो अपडेट लेने में थोड़ा सा टाइम लगता है, क्योंकि हर एक चीज़ को यहाँ पे जो कि केयर करके अपडेट किया जाता है, तो अपडेट लेने में थोड़ा सा टाइम लगता है, तो थोड़ा सा आपको जो कि धैर्य बनाना पड़ेगा। तो चलिए हम आपको बताते हैं कैसे जो कि अपडेट लेता है, सारा कुछ हम आपको पूरा लाइव ही दिखा रहे हैं। तो थोड़ा सा स्किप कर करके हम दिखाएंगे ताकि आपको जो कि अच्छे से समझ में आ जाए, नहीं तो ज़्यादा बड़ा वीडियो हो जाएगा। क्योंकि देखिए अभी ऑन होने में यहाँ पर टाइम लगेगा, उसके बाद यहाँ से अपडेटिंग शुरू होगा यहाँ से। तो यहाँ पे देख सकते हैं अभी आ चुका है यहाँ पे रियलमी लिख के, और यहाँ पे जो कि धीरे धीरे अपडेट ले रहा है, सब कुछ अपडेट ले रहा है धीरे धीरे। तो आपको टेंशन लेना नहीं है, बस आपको छोड़ देना है फ़ोन को, ऑटोमेटिक वो जो होगा खुद ही खुद पाँच से दस मिनट ज़्यादा से ज़्यादा अगर टाइम लगाएगा तो दस मिनट काफ़ी है, नहीं तो पाँच मिनट दो से तीन मिनट के अंदर में जो कि यहाँ पे अपडेट ले लेता है।
तो चलिए हम आपको सब कुछ यहाँ पे लाइव दिखा रहे हैं कैसे अपडेट करना है अपने फ़ोन को। जो भी फ़ोन को होगा आपके पास एंड्रॉयड फ़ोन, सभी फ़ोन को आप अपडेट कर सकते हैं। बिल्कुल जो है कि यहाँ पे आपको लाइव दिखा रहे हैं। ऐसा वीडियो आपको किसी ने नहीं दिया होगा यूट्यूब पे, लेकिन मैं आपको सारा कुछ आपको लाइव दिखा रहा हूँ कैसे अपडेट करना है। इससे आपको क्या ये फ़ायदा हो कि आपके पास कोई सा भी एंड्रॉयड फ़ोन होगा तो उसको आप बिल्कुल आसानी से अपडेट कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत की बात नहीं है। तो गाइस देखिए कि यहाँ पे फाइनली हमारा यहाँ पे अपडेट ले चुका है। अपडेट लेने के बाद देखिए यहाँ पे ऑन हो चुका है और यहाँ पे जो कि पिन मांग रहा है कि आपको इसको अब खोलना है, तो पिन यहाँ पे जो है कि दाबिए, उसके बाद आप जो है कि इसको खोलिए। तो चलिए हम यहाँ पे जो कि पिन यहाँ पे दाबते हैं, जो कि मेरा अनलॉक पिन है, उसको जो है कि दाब के यहाँ पे जो कि यहाँ पे ओपन कर चुके हैं। और यहाँ पे देख सकते हैं गाइस जो कि हमारा फ़ोन अपडेट लेके यहाँ पे जो कि बिल्कुल जो कि फ्रेश यहाँ पे जो कि अपडेट लेके हो चुका है। और इसके बाद थोड़ा सा वेट करना है, क्योंकि अभी अगर आप स्क्रॉलिंग वगैरह करेंगे, जैसे कि यहाँ पे देखिए अभी तो काम कर रहा है, लेकिन अगर आपका फ़ोन जो कि एम बी जो कि कम रैम का होगा तो क्या होगा कि आपका फ़ोन थोड़ा सा लैग करेगा, तो थोड़ा सा थोड़ा देर के लिए छोड़ देना। उसके बाद जो है कि जैसे पूरा अपडेट ले लेगा, उसके बाद जो है कि तीस सेकंड चालीस सेकंड के बाद आप इसको टिप टैप कीजिए, कुछ भी कीजिए, कोई दिक्कत नहीं होने वाला। तो गाइस इस तरह जो है कि आप अपने फ़ोन को अपडेट कर सकते हैं, कोई सा भी फ़ोन एंड्रॉयड फ़ोन होगा तो। तो दोस्तों आई होप कि वीडियो अच्छा लगा, वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, नोटिफिकेशन और बेल आइकन को भी ऑल पर प्रेस करके रखना ताकि इस तरह के जो भी वीडियो है उसका नोटिफिकेशन आप लोग तक सबसे पहले पहुंच जाए। चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय।